नमस्कार आप देख रहे हैं पलपल सांसद दुशेन चोटाला ने अपने सिर्सा आवास पर कारेकरताओं से मुलाकात की इस दोरान दुशेन चोटाला मीडिया से रूबरू हुए और कहा कि जेजेपी के संगठन की प्रक्रिया जारी है और 28 फरवरी तक जिला स्थर के संगठन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी उन्हेंने बताया कि 20 फरवरी को सिर्सा में पार्टी के नए कारेला का उद्गाडन भी किया जाएगा और इस से पूर सिर्सा जिला के ब्लोक्स तरके संगठन के प्रदधिकारियों की घोशना कर ली जाएगी दुशन चोटाला ने कहा कि पार्टी के प्रचार प्रसार के लिए 13 फरवरी से विधायक नैना चोटाला का कालावली हलके क्या दोरा शुरू होगा और सिर्सा के सभी विधान सभाओं का दोरा भी किया जाएगा और इसी के साथ देखिए पलपल की यहाँ खास रिपोर्ट हम यह उमीद रख रहे हैं 28 तारीक हमने डेडलाइन रखी है और जहां सिर्सा जिले की बात है 20 तारीक को सिर्सा के अंदर जो पार्टी का निया कारेले है उसका उद्गाटन भी किया जाएगा और उससे पहले सिर्सा जिले की जुम्मवारियां जो है उनको हम दे देंगे कि ऑफिस बेरर्स हलके लेवल पर भी कारेश शुरू करें इसके साथ स्रीमती नेना चोटाला जी के भी कारावाली के डवाली के और साथ के साथ बचे तीन हलकों के भी प्रोग्राम्स चौक ओट कर दी के हैं कि जल्च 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 गाउं लेवल पर भी जो आज कॉंग्रेस बीजेपी को छोड़ कर लोग जोइन करना चाहते हैं उनका भी हम जल्च जल्च स्वावत के तेरा तारीक का कारावाली का है चोदा का डवाली है इसी परकार से सभी अलकों का वो दोरा करकर जितने और नए साथी संक्टन को मजबूती के लिए जोड़े हैं उनका साथ है जहां नैशनलिस्ट इलेक्शन है हम इस परयास में है कि नैशनल सोच के तमाम संक्टन एक हो और फिर एक कंप्रमाइज कलेक्टिव एक डिसीजन लिया जाए जिसके अंदर सारों की सोच को मिलाकर नैशनल एजेंडा सेट किया जाए एक रिजिनल पार्टी पूरे देश के लिए एजेंडा सेट नहीं कर सकती वो तो अपनी स्टेट के लिए कर सकती बर मुझे लगता है कि एक नैशनल पार्टी एक होंगी तो एक कलेक्टिव ऐसा डिसीजन लिया जाएगा जो जानित के लिए पूरे देश के लिए अच्छा रहेगा